जम्मू-कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान को सऊदी अरब का साथ नहीं मिला तो पाकिस्तान ने सऊदी अरब को आड़े हाथों ले लिया। पिछले दिनों पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद क़ुरैशी ने कश्मीर के मुद्दे पर भारत के खिलाफ इस्लामिक देशों के संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन यानी ओआईसी के खड़े नहीं होने को लेकर सऊदी अरब की सार्वजनिक तौर पर आलोचना की थी। एक टीवी शो के दौरान शाह महमूद क़ुरैशी ने कहा था, मैं एक बार फिर सम्मान के साथ ओआईसी को विदेश मंत्रियों की काउंसिल की बैठक बुलाने का अनुरोध कर रहा हूं। अगर आप इसे आयोजित नहीं करते हैं तो मैं प्रधानमंत्री इमरान ख़ान को उन इस्लामिक देशों की बैठक बुलाने को कहने के लिए मजबूर हो जाऊंगा जो कश्मीर के मुद्दे पर हमारे साथ हैं और उत्पीड़ित कश्मीरियों का समर्थन करते हैं। सऊदी अरब ने पहले ही कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने को भारत का अंदरूनी मामला बताया है। हालांकि जून के महीने में ओआईसी के कॉन्टैक्ट ग्रुप के विदेश मंत्रियों की आपातकालीन बैठक में 5 अगस्त 2019 के बाद जम्मू-कश्मीर में मानवाधिकार की स्थिति और हालात पर चिंता जाहिर की गई थी। बैठक में यह भी कहा गया था कि भारत सरकार की ओर से 5 अगस्त 2019 को जम्मू-कश्मीर को लेकर जो फैसला किया गया है और नए डोमिसाइल नियम लागू किए गए हैं, वो संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव को मानने की भारत की प्रतिबद्धता का भी उल्लंघन है। ओआईसी में मुख्य तौर पर सऊदी अरब का ही प्रभाव है। पाकिस्तान की आलोचनात्मक टिप्पणी के बाद सऊदी अरब ने उससे एक बिलियन डॉलर का कर्ज चुकाने को कहा है। साल 2018 में सऊदी अरब ने पाकिस्तान को 3.2 बिलियन डॉलर का कर्ज दिया था। कर्ज नहीं चुका पाने की वजह से सऊदी अरब ने मई से ही पाकिस्तान को तेल देना बंद कर दिया है। पाकिस्तान की मीडिया में भी शाह महमूद क़ुरैशी के बयान की आलोचना हो रही है, क्योंकि इससे पाकिस्तान पर कर्ज लौटाने का दबाव बढ़ गया है। विशेषज्ञ इसे पाकिस्तान को लेकर सऊदी अरब के रुख में बड़े बदलाव के तौर पर देख रहे हैं। पाकिस्तान को लेकर सऊदी अरब के रवैये में आए इस बदलाव पर जेएनयू में दक्षिण एशिया अध्ययन केंद्र के प्रोफेसर संजय भारद्वाज कहते हैं कि इसे वैश्विक स्तर पर हो रहे बदलावों के तौर पर देखना होगा। यह एशियाई देशों के बीच बदल रहे समीकरणों की वजह से है। अमेरिका और चीन एशियाई देशों में अपने अलग-अलग समीकरण बना रहे हैं। सऊदी अरब परंपरागत रूप से अमेरिका का सहयोगी रहा है और सऊदी अरब का इस्लामी दुनिया में एक तरह से दबदबा है। अब इस वक्त जब अमेरिका और चीन के बीच एक नए शीत युद्ध की स्थिति बनी हुई है, तो चीन अपनी पैठ एशियाई देशों में बनाने की कोशिश में लगा हुआ है और इसके लिए नए समीकरण बना रहा है। प्रोफेसर संजय भारद्वाज आगे बताते हैं कि चीन ईरान के साथ एक बड़ी डील करने जा रहा है। पाकिस्तान में भी चीन का बड़ा निवेश ग्वादर बंदरगाह और चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के रूप में हो रहा है। इस तरह पाकिस्तान और ईरान दोनों ही चीन के नज़दीक हो रहे हैं, फिर चाहे मामला निवेश या भू राजनीतिक संबंधों का हो। वास्तव में चीन इस्लामी दुनिया में सऊदी अरब का विकल्प खड़ा करना चाहता है। इसके लिए वो ईरान, मलेशिया और पाकिस्तान जैसे देशों की ओर देख रहा है। मलेशिया में एक बड़ा इस्लामी शिखर सम्मेलन भी हुआ है, जिसमें पाकिस्तान और ईरान ने बढ़ चढ़कर शिरकत की है और इसमें सऊदी अरब मौजूद नहीं था। इसके अलावा पाकिस्तान सरकार ने 2018 में चीन के साथ साल 2013 से हुए तकरीबन 50 अरब डॉलर के आर्थिक समझौते सीपीईसी में सऊदी अरब को शामिल करने की घोषणा की थी। इस मसले पर इमरान सरकार को विपक्षी दलों की आलोचना का सामना भी करना पड़ा था, लेकिन बाद में पाकिस्तान की सरकार ने अपने फैसले पर यू टर्न लेते हुए स्पष्टीकरण दिया था कि सीपीईसी द्विपक्षीय समझौता ही रहेगा। पिछले कई सालों में खाड़ी देशों, खास तौर पर सऊदी अरब के साथ भारत की नज़दीकियां बढ़ी हैं। भारत, संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब के बीच आर्थिक संबंधों के अलावा अब सुरक्षा नीति को लेकर भी संबंध गहरा रहे हैं। प्रोफेसर संजय भारद्वाज बताते हैं कि इन बदले समीकरणों में भारत, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात स्वाभाविक पार्टनर बनते जा रहे हैं। सऊदी अरब और ईरान कभी साथ आ नहीं सकते और सऊदी अरब के अमेरिका के नज़दीक होने की वजह से वो भारत के भी करीब होता जा रहा है। वास्तव में ये बदलते समीकरण वैश्विक पैमाने पर हो रहे बदलावों का नतीजा हैं। लेकिन क्या चीन पाकिस्तान और ईरान से बढ़ती नज़दीकियों की वजह से खाड़ी देशों के बाजार में अपने हितों से समझौता करने को तैयार है? प्रोफेसर संजय भारद्वाज बताते हैं कि चीन निश्चित तौर पर खाड़ी देशों के बाजार में अपनी संभावनाएं तलाशने में लगा है, लेकिन जहां तक भू रणनीतिक सवाल है तो ईरान और पाकिस्तान उसके लिए सऊदी अरब से ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। चीन सऊदी अरब को जरूर थोड़ा अमेरिका के प्रभाव से बाहर निकालना चाहता है, लेकिन वो ये पाकिस्तान और ईरान की कीमत पर कभी नहीं करना चाहता। इसके अलावा चीन पाकिस्तान और बांग्लादेश को साथ लाने की कोशिश में भी लगा हुआ है। बीबीसी उर्दू के वरिष्ठ पत्रकार सकलैन इमाम इस मसले को सिर्फ एशिया में अमेरिका और चीन के बदलते समीकरणों के लिहाज से ही नहीं देखते और ना ही वो ये मानते हैं कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के बीच कोई शत्रुतापूर्ण रिश्तों की शुरुआत हो गई है। हालांकि वो फिलहाल दोनों देशों के बीच तनाव होने की बात जरूर मानते हैं। जो मौजूदा समीकरणों में बदलाव हो रहे हैं, इसमें वो इसराइल और ईरान की भूमिका देखते हैं। वो कहते हैं कि पहली बार सऊदी अरब में एक ऐसा किंग बनने वाला है जो लंबे समय तक रहने वाला है। तो अमेरिका इस लिहाज से इस बदलाव को देखते हुए भविष्य के हिसाब से अपनी रणनीति तय कर रहा है। दूसरी तरफ किंग को स्थानीय समर्थन के साथ साथ हमेशा विदेशी समर्थन की भी जरूरत पड़ती है, क्योंकि कबायली समाज में स्थानीय स्तर पर बगावत का खतरा बना रहता है और इसलिए विदेशी ताकत के समर्थन की जरूरत रहती है।
अमेरिका अभी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को समर्थन कर रहा है। इसके बावजूद उसमें भविष्य में असुरक्षा की भावना बनी हुई है। ये मुख्य तौर पर इसराइल और ईरान की वजह से है। सकलैन इमाम आगे बताते हैं कि ये जितने भी देशों के आपसी रिश्तों के समीकरणों में बदलाव हो रहे हैं, इसके पीछे इसराइल और ईरान हैं। अमेरिका और चीन इनके पीछे से हैं। इन सब में जो सबसे महत्वपूर्ण और निर्णायक भूमिका निभा रहा है वो इसराइल है। यही वजह है कि मोहम्मद बिन सलमान के आने के बाद सऊदी अरब के रिश्ते इसराइल के साथ इतिहास के सबसे बेहतरीन दौर में हैं। इन दोनों देशों के रिश्ते कभी इतने अच्छे नहीं रहे, लेकिन आज ईरान के खिलाफ ये दोनों देश एकजुट हैं। इसके साथ ही इसराइल को एक सबसे प्रभावी मुस्लिम देश के तौर पर सऊदी अरब का साथ मिल रहा है। पहले सऊदी अरब की पहचान एक वहाबी मुल्क के तौर पर थी, न कि सुन्नी मुल्क के तौर पर, लेकिन अब उसकी पहचान सुन्नी मुल्क के तौर पर बना दी गई है। इससे यह संदेश देने की कोशिश की गई है कि जो भी ईरान के खिलाफ होगा वो सऊदी अरब का साथी बनेगा। इसलिए अब सऊदी अरब, भारत और इसराइल एक तरफ हो रहे हैं क्योंकि ये अमेरिका के साथ हैं, तो दूसरी तरफ मुशर्रफ के ज़माने से ही पाकिस्तान धीरे धीरे चीन के ज़्यादा नज़दीक होता जा रहा है। इसराइल इस समीकरण को बनाने में बड़ी भूमिका निभा रहा है और वो ईरान के सख्त खिलाफ है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के बदलते रिश्तों पर वो बताते हैं कि हमेशा सऊदी अरब के किंगडम की सुरक्षा के लिए पाकिस्तानी फौज 60 के दशक से जाती रही है। सऊदी अरब के साथ ये सैन्य ताल्लुकात आज भी कायम हैं। सिर्फ फर्क ये आया है कि मोहम्मद बिन सलमान अपने भविष्य को सुरक्षित करने के लिए पश्चिम के ज़्यादा नज़दीक हो गए हैं, लेकिन उन्होंने आज भी पाकिस्तान की आर्मी को बेदखल नहीं किया है। इसलिए इन दोनों देशों के बीच एक तनाव जैसी स्थिति तो ज़रूर बनी है, लेकिन यह कोई दुश्मनी जैसी बात नहीं है।